हेलो फ्रेंट्स, हाई यार, हॉप योला गूट और हेल्दी 11th क्लास में हम कर रहे हैं हमारा चप्टर टिग्नोमेट्रिक फंशन्स ठीक है और जिसके अंदर आज का हमारा टोपिक रहेगा बहुत ज्यादा इंपोर्डन टोपिक है फ्रेंड्स प्रिंसीपल वैल्यू आपको निकान नहीं हो, जनल वैल्यू आपको निकान नहीं हो, यह प्रिंसीपल वैल्यू और जनल वैल्यू क्या है यह आप वीडियो में बने रहेंगे तब आपको पता चलेगा कि क्या प्रिंसीपल वैल्यू होती है, क्या हमारी जनल वैल्यू होती ह स्टार्ट प्रिंसीपल वेल्यू या प्रिंसीपल सोलीशन जिसको बोल देते हैं क्या होता है हमारा प्रिंसीपल सोलीशन आपके पास कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंशन है आपके पास कोई यह तो वह चीज से किस में कनवार्ट हो जाती है तो यह हमारा क्या बन गया ट्रिग्वेशन इस पर जब X की वेल्व हम निकाले इस एक्वेशन चे जब X की वेल्व निकाले अगर वो X की वेल्व हमारी 0 और 2 pi के बीच में, 0 के इकबल भी हो सकती है लेकिन 2 pi से हमारी क्या होनी चाहिए? छोटी होनी चाहिए. अगर ये 0 और 2 pi के बीच में लाई कर रही है, तो ये हमारी क्या होती है? principal value होती है. और अगर ये 2 pi से बड़ी चली जाए उसको n के multiple की form में लिख दें हम, जैसे x की value हम तो इसे ही वेल्यू क्या करती जाएगी वेरी करती जाएगी जब हमें कोई फिक्स वेल्यू मिलती है जीरो और टू पाई के बीच में तो उसको हम बोलते प्रिंसिपल सोलीशन और जब हमें जब हमें अन के मल्टीपल में अन की फोर्म में आपको वेल्यू मिलती है उसको आप क्या बोलते है जर्नल सोलीशन दो चीजे हैं आपके पास एक है प्रिंसिपल सोलीशन और एक है आपके पास जर्नल सोलीशन तो जो solution होगा trigonometric equation का, अगर वो किस form का होगा, अगर वो lie करता है 0 से 2 pi के बीच में, तो उसको हम क्या बोलेंगे principle solution, कौन सा solution बोलेंगे, principle solution, ध्यान रखना इस बात को, अगर वो बोल दे कि general solution आपको find out करना कहीं, आप principle solution निकाल के छोड़ाओ, तो आपके marks नहीं मिलेंगे बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, ठीक है, जो चीज उसने बोली है, वही हमें find out करना है, principle solution बोला है, तो 0 से 2 pi के बीच में, एक्स की value जितनी आएंगी, दो value आएंगी, ठीक है, तो वो दोनों value आपने write करनी है, और अगर उसने general solution बोला है, तो एक्स की जितनी value आएंगी, च general solution, तो the equation involving integer n gives all the solution of trigonometric equation, देखिये print क्या कह रहा है, कि यहाँ से क्या बनगी, x is equal to n pi, यह भी क्या equation बनगी न, बनगी या नहीं बनगी, जहाँ पर इक्वल डुगा sign आजाता है, variable आजाते हैं, वो हमारी क्या बन जाती, equation बन जाती है, simple सी चीज़, अब इस equation में, यह equation क्या कह रही है, इस trigonometric equation की सारी, की सारी value दे रही है, the equation involving n gives all the solution of trigonometric equation, जिसके अंदर n आ जाता है, जिस equation के अंदर n आ जाता है, वो आपकी क्या देती है, सारे क सारे solution देती है किसके solution देती है trigonometric equation के solution देती है तो उसको हम क्या बोलते थे general solution और जो normally 0 से 2 pi के बीच में solution देती है उसको हम क्या बोल देते है friends क्या बोल देते है principal solution ठीक है चलिए ये बात ही principal solution की और general solution की अब निकालेंगे कैसे इनको को पता कैसे चलेगा हमें ठीक है तो देखिए सबसे पहले आपको तीन कंसेप्ट पता उनुची तीन चीज़े पता उनुची मैं भी राइडाउं करवाती हूं आपको क्या है कि अगर आपके पास तीन फंचन है है साइन एक जिस इकल टो साइन गई यह कोई दूसरा पंचें ने कास सीजेग्ल टौ टौ तो कह जब THEısı अब देखिए आपको तीन ही छीज़े कर देंगे यहां से भी आ जाएगा यानि कि इन तीन चीज़ों का पता होना चीए बस आपको ठीक है तो अगर साइन एक्स इस इकल टू साइन वाई है तो एक्स की वेलू क्या होगी एन पाई प्लस माईनस वन रेशुदी पावर एन इंटु वाई एन बिलोंगिंस तु दा इंटीजर प्रूफ कहीं नहीं आना है आपका फिर भी कहोगे तो मैं एकका प्रूफ करवा दूँगे बाकी दो का आप खुछ ट्राइ करके देखना नहीं निकलता है तो मैं फिर भी करवा दूँगे ठीक है एक का मैं करवा देती नों ठीक है वैसे प्रूफ आएगा कहीं नहीं बस यूज होगा यूज होना है यह वगी चीज ने ठीक है एक किस के इकवल हो जाएगा एंड पाई प्लस वाई एंड प्लस वाई और एंड बिलोंगिंग्स तु दा इंटीजर एंड बिलोंग्स दा इंटीजर मैं का प्रूफ करवा देती हूं बाकी दो का खुट राए करना अगर फिर भी नहीं होता है तो मैं फिर भी करवा दो ठीक है चलिए साइन एकस इकल टू साइन वाई का ट्राए प्रोसेस सेम रहेगी दोनों की प्रूफ अलग नहीं है इसलिए मैं इका प्रूफ करवा रही हूं सिंपल फोर्मुला लगेगा क्या है दिख लिए इसको इधर ले आई इसमें लगाएंगे तो क्या बन जाएगा cos x minus cos y तो cos c minus cos d तो इसका क्या होता है 2 sin c plus d by 2 और sin c minus d by 2 और बहर क्या लग जाता है sin minus लग जाता है तेंजेंट एक्स माइनस तेंजेंट वाई इसको उपर नीचे आप साइन को समें चेंज कर लेंगे वहां से आ जाएगा आ जाएगा ना ठीक है तो देखिए तो sin x minus sin y is equal to 0 तो यहां से क्या आया 2 cos x plus y by 2 और sin x minus y by 2 ठीक है friends अब दो दो factor है उनकी product की multiply 0 है तो नहीं या तो यह 0 यह 0 है एक बार इसको माल लेते हैं यह 0 है तो माल लेते हैं cos x plus y 0 और एक बार इसको consider कर लेंगे sin x minus y is equal to 0 अब आपको पता है कि cos 0 cos 0 कहाँ पे होता है हमारा अगर हम generally देखे हैं तो cos 0 हमारा कहाँ पे होता है कल हमने discuss की थी यह चीजे यह चीजे हमने discuss की थी previous lecture पे हम discuss कर चुके है कि cos 0 कहाँ पे होता है x की value क्या होती है pi by 2 के multiple odd multiple of pi by 2 तो यहाँ पे cos 0 है एक बार तो ही है तो cos 0 एक बार sin 0 तो यहाँ पे cos 0 हो जाएगा तो x plus y by 2 आपका क्या हो जाएगा 2n plus 1 into pi by 2 और n belonging to the integer यह normal सी चीजे हैं पता हैं अब देखे अब x minus y 0 कब होगा और x minus y by 2 आपका 0 कब होगा जब आपका कुन सा multiple होगा n pi और n belonging to the integer इसका multiple होगा n pi और n belonging to the integer अब यहाँ से बात करें यहाँ से एगर उपर वाली equation को solve करें तो x हमारा क्या आ जाएगा यहाँ से 2 को मुदर ले जाते है 2 को मुदर ले जाते तो क्या हो जाएगा 2 से 2 कट जाएगा तो 2n plus 1 into pi minus y minus y और यहाँ से निकाल लेंगे तो यहाँ से क्या आएगा हमारा 2n pi plus y 2n pi plus y अब हमें तो इसको क्योंकि हमारी 2 बन भी है यह यह बन भी है यह यह बन भी है यहाँ पर जब 2n plus 1 है तो minus sign आ रहा है 2n है तो plus sign आ रहा है 2n plus 1 है यानि कि odd number है तो minus sign आ रहा है तो क्या मैं इसको यह चीज नहीं लिख सकती 2n plus 1 into pi क्योंकि हर बार odd आएगा तो minus sign ही आएगा तो minus 1 की power 2n plus 1 into y अब आप देखें यहाँ पर यहाँ पर odd है minus 1 की power odd है odd आएगा तो यहाँ भी minus sign और क्या इसको मैं यह नहीं write कर सकते 2n pi plus minus 1 raise to the power 2n into y minus 1 raise to the power 2n into y यह तो यह चीज होगी यह फिर यह चीज होगी अब देखें यहाँ पर तो क्या आगया odd वाले आगे odd वाली condition satisfy कर रहें यहाँ पर कौन से आगे e1 वाले और e1 वाली क्या कर रहें condition satisfy कर रहे odd और e1 मिलके क्या बना देते हैं सारे के सारे integer बना देंगे है ना तो यहाँ से दोनों को मिलाएंगे 2n plus 1 यहाँ से है 2n यहाँ से है तो क्या आगे सारे के सारे n आगे सारे के सारे यहाँ से क्या आगे n आगे तो यहाँ की x की value क्या आगे यहाँ से n pi और plus ऐसे ही minus 1 की power यहाँ 2n है यहाँ पर 2n plus 1 मिलके क्या बना देगी n बना देगी n y और where n belongings to the integer क्या यह चीज यहीं नहीं थी क्या यहीं है ना कि x is equal to n pi plus minus 1 raise to the power n into y ऐसे इसको solve करेंगे तो यहाँ से आएगा ऐसे इसको solve करेंगे तो यहाँ से आएगी चीज अगर मैं बार-बार बोड़ी अगर फिर भी नहीं हो पा रहा है तो मुझे comment section में comment कर दीजिए कि मैं नहीं हो पा रहा है कि बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट करेंगे अगर आपने अभी basic अपने clear कर लिए तो आप competitive exam में मार नहीं घा होगे लेकिन अगर अभी से आपके basics clear नहीं हो पाए तो आगे जाके आपको competitive exam के preparation सरने बहुत ज़्यादा hard work करना पड़ सकता है ठीक है तो आज से ही लग जाए यह बस चलिए है यह हो गया है हमारा इनको लिखा रहने देते पे ठीक है ताकि आपको easy रहे देखी फिर्स कोशन देखी फ्रेंट्स हमारा क्या है तेंजेंट x is equal to root 3 अब लेफ्ट साइड में टेंजेंट है तो में राइट में भी क्या बनाना पड़ेगा टेंजेंट बनाना पड़ेगा राइट में भी क्या बनाना पड़ेगा में टेंजेंट मनाना पड़ेगा और पहले हम बात करें प्रिंसीपल सॉलीशन की किसकी बाद दो नहीं कर लेगे चलो नहीं निकालके दिखा दूँए आपको प्रिंसीपल भी निकालके दिखा दूँए आपको क्या निकल क्या रही है पाइबाइट टो मैंने क्या हो रहा है प्रिंसिपल सोडिशन में आपको जीरो से टूपाइ की जितनी वाल्य आती वह साइड करनी अब आप यह देखेंगे तो पॉजटीव है टेंजेट पाईबाइट रिका फॉजटीव और टेंजेट तो यहां तक कोई प्रॉब्लम रहेगी हमें, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, तो यानि कि यह क्या आ जाएगा, टेंजेंट 4 पाई बाई 3, तो टेंजेंट 4 पाई बाई 3, 0 से 2 पाई के बीच में है तो यानि कि यह भी कैसा solution, इसका principle solution है, तो X is equal to, अगर इन दोनों को compare करेंगे यहां से, tangent X is equal to tangent pi by 3, तो इन दोनों को compare करेंगे, tangent से tangent करजागा, एक T is equal to pi by 3, और अगर tangent X और tangent 4 pi by 3 को compare करेंगे, यहां से tangent से tangent करेंगा, X की value क्या आगी? 4 pi by 3, तो यह एटकिby X की value pi by 3, और 4 pi by 3 यह हमारा कैसा solution हुआ? Principal solution कैसा solution हुआ? Principal solution अब बात करें general solution की तो general solution में क्या concept बताया था हमने? x is equal to n pi plus y x is equal to n pi plus y यहां से देखी अब हमें छोटी value लेनी है अब हम बड़ी की जूर्त नहीं है बड़ी की जूर्त क्यों नहीं है? क्योंकि यह y छोटे से छोटा हमें लेना है अब 0 से 2 pi में जितने छोटे बड़े आ रहे थे वो हमने ले लिए ठीक है? तो हम main हमारा focus रहेगा जो हमारा basic value होती है root 3 की root 3 की basic value क्या होती है? tangent pi by 3 तो यहां से x को compare करेंगे tangent x is equal to tangent pi by 3 ठीक है? तो यहां से करेंगे तो x क्या आ जाएगा हमारे पास? end pi plus pi by 3 और end belongings to the integer यह कैसा solution है? यह आपका general solution है कुनसा solution है आपका? general solution है आई बात समझ आपको देखे मैं फिर से repeat कर देती हूँ मैं कि general solution क्या होता है? principal solution क्या होता है? principal solution में आपको 0 से 2 pi में जितनी भी value आती है वो चीज़े लेनी है अब यहां से first देखा हमने pi by 3 आ रही थी फिर हमें पता है कि tangent तो third quarter में positive होता है तो इसको tangent x कॉम tangent pi plus x लिख देंगे तो भी कोई change नहीं आएगा अब pi plus x कॉम ने solve किया तो क्या आ गया? 4 pi by 3 आ गया तो यहां से हमने compare किया x की value एक pi by 3 एक 4 pi by 3 जनरल का मैंने formula लिखवाए आपको x is equal to n pi plus y आई चीज़े समझ में? ठीक है? चलिए बढ़ते हैं next question की और next है हमारा secant x is equal to 2 secant x is equal to 2 तो secant को देखके डरने की बिल्कुल भी जूरत नहीं है आपको आपको बता है कि secant क्या होता है? 1 by cos होता है secant क्या होता है? 1 by cos होता है तो क्या होता है? यह 1 by cos is equal to 2 तो यहनी की cos क्या आगया है? cos x क्या आगया 1 by 2 अब cos x 1 by 2 कहा होता है? cos x 1 by 2 कहा होता है? 5 by 3 पे cos 5 by 3 हमारा क्या होता है? cos 1 by 2 क्योंकि अब प्रिंसिपल सोलिशन निकालना है यह तो general solution में help करेगा 5 by 3 तो basic value हमारी general solution में help करेगा ठीक है? अब प्रिंसिपल सोलिशन भी निकालना है तो उसके लिए हमें एक और देखना पड़ेगा अब यह तो positive है ना? 1 by 2 positive है तो cos और कॉनसे quadrant में positive होता है? देखा जाए तो 4th quadrant में positive होता है तो 4th में करेंगे तो क्या लिख सकते हैं? 2 pi minus pi by 3 आप कोगे मैं cos को तो 4th quadrant में तो हम 3 pi by 2 plus pi by 3 भी लिख सकते हैं G नहीं लिख सकते 3 pi by 2 पे value cos की change हो जाएगी किस में change हो जाएगी? sign में change हो जाएगी किस में change हो जाएगी? sign में लेकिन हमें तो left में भी cos चीए और right में भी cos चीए तो यहां से देखेंगे तो यहां से हमारी value की आजाएगी? 5 pi by 3 तो यहां से cos के आगे हमारा 5 pi by 3 आप इसको compare करेंगे cos x को cos pi by 3 से compare करेंगे तो x की value क्या आगी? pi by 3 और cos x को cos 5 pi by 3 से compare करेंगे तो क्या आजाएगा? 5 pi by 3 यह तुम्हारे कैसे solution हुआ, principal solution, PS से में लिख देती है उसको, कैसा solution हुआ आपका, principal solution, अब बात करें general solution की, तो general solution का क्या है formula, x is equal to 2 n pi plus minus y, कितना है था फास्टेश बे, pi by 3, कितना है था, pi by 3, हमने यह क्यों नहीं लिया, 5 pi by 3, अगर यहां पे 5 pi by 3 लिख देंगे न, उसमें तो pi by 3 को include नहीं होगा, क्यों, क्योंकि value तो 2 n pi plus pi by 3 हो रही है, हो रही है न, तो आप लिखने को यह भी लिख देंगे, तो negative में, कही ना कही negative में आ जाएगा यह चीज़े, ठीक है, अगर हम generally देखे, अगर हम pi by 3 करेंगे, तो ऐसे आ जाएगी n की value 1 foot करेंगे, लेकिन हम लेके चलते हैं, basic value जो हमारी होती है, जो हमारी बिल्कुल first stage पे जो value 0 से 90 के बीच पे जो value लाई करती है, वह हम y के value लेके चलते हैं, अगर वो positive है, तो अगर negative है, तो फिर हम उसको positive बना के लेते हैं, ठीक है, तो यहां से 2 n pi plus pi by 3 और n belonging to the integer, n belonging to the integer, n belonging to the integer, आई चीज़े समझ में, ऐसे आपको apply करने हैं, जो मैंने तीन आपको concept बताए हैं, जो तीन मैंने formula बताए हैं आपको, यह आपको ऐसे apply करने है, ठीक है friends, चलिए, बढ़ते हैं next question की और, अब देखिए, बहुत interesting question आ रहा है, बहुत interesting question है, अब यह minus आ गया, अब इससे principal value लेंगे, वो minus में नहीं लेंगे, क्योंकि हमें principal value कहां से कहां तक लेनी है, 0 से 2 pi के बीच की, negative तो नहीं बोला, उसने कहीं भी, तो मतलब इस negative को हमें क्या बनाना है, positive बनाना है, इस negative को क्या बनाना है, positive बनाना है, देखिए question कैसे solve, बहुत interesting question, तब court को किसमें change करेंगे, पहले तो tangent में change करेंगे, minus 1 by root 3, ठीक है, minus 1 by root 3, अब tangent 1 by root 3 कहां होता है, देखा जाए तो, pi by 6 पे, इस पे होता है, pi by 6 पे, अब देखिए, यहां तो positive tangent होगा, यहां negative tangent होगा, ऐसे मत कर देंगे, ना, tangent से tangent आपने cut कर दिया, तो x की value minus pi बिल्कुल भी नहीं, tangent बहार positive होना चाहिए, tangent बहार क्या होना चाहिए, positive, तभी वो cut हो सकता है, तभी आप उसके उपर principal solution का, यह general solution का rule apply कर सकते है, दरवाइस नहीं, यह tangent क्या negative है, यह tangent क्या negative है, इस पे apply नहीं होगा, tangent को क्या बनाना पड़ेगा, positive, चाहे angle उसके अंदर negative होन जाए, अब हमने previous lecture में discuss किया था, कि tangent of minus x क्या होता है, minus tangent of x, क्या होता है, minus tangent of x, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, tangent of minus y by 6, tangent of minus y by 6, यह चीज़े लिख सकते हैं न, कोई problem नहीं है, ठीक है, अब यहाँ से देखें, यहाँ से अगर इसको compare करेंगे, तो यहाँ से तो हम x की value minus 5 by 6 मिली, जो कि possible नहीं है, not possible, नहीं है न, तो यानि कि इस minus को अंदर ले जाने का भी कोई effect नहीं हुआ, कोई फरक नहीं पड़ा, minus को अंदर लेके चले गए, तो हमारी x की value क्या i, negative y, जो कि possible नहीं है, यानि कि इसी minus को हमें positive यहीं बनाना पड़ेगा, इस minus को हमें positive बनाना पड़ेगा, ताकि angle भी positive बना रहे हो, tangent का minus भी अच्छे, अब अगर, अब मुझे इच्छीज बताइए, minus कब positive बनता है, जब मैं उसको minus से ही multiply कर दो, तो rule यहीं कहता है, minus को positive बनाना है, अब मैं negative को positive बनाना है, तो negative को मैं negative से multiply कर दूँगी, तो क्या बन जाएगा, positive इसका कहने का मत्तब यही है, कि यहाँ पर अगर देखिए, tangent x is equal to minus tangent pi by 6, यहाँ पर देखिए, कि tangent negative किसमें होता है, जिसमें tangent negative होता है, उसी के उपर rule अपलाई कर देंगे, तो negative क्या बन जाएगा, positive बन tangent किसमें negative होता है, second में, तो second में लिखेंगे, तो pi minus pi by 6, यह तो किसकी value लिख दी मैंने, tangent pi by 6 की, tangent pi by 6 की value क्या होती है, tangent pi minus pi by 6 और minus sign आएगा, आएगा यह नहीं आएगा, tangent pi minus pi by 6 क्या होता है, minus tangent, यहाँ पर लिख लिखिए, opposite चलें है, भई हम, tangent pi minus pi by 6 क्या होता है, minus tangent pi by 6 होता है ना ये क्योंकि टेंजिन कोभ रिंग से फार्डम में से किन्फ रेंग डेंग क्या होता था क्या होता है इस नेगटिव को मैंने क्या बना दिया अभी पॉजेटीव बना दिया इस opened क्या है ओ Egyptian sabe अब यहां से देखेंगे, यहां से अगर देखें, तो एक तो यह आ गया, अब हमें तो principal value तो दो चाहिए न, principal solution तो दो होते हैं, अब और कौन से एक बारें में negative होता है, दूसरा कौन सा compare करें, fourth में होता है न, negative, तो fourth में लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे, two pi minus pi by six, आई ची टेंजेंट 11 pi by six, अब पहले इस tangent x को tangent 5 by six क कलेंगे, तो x की value क्या आजएगे, 5 pi by six, और दूसरी, tangent x को tangent 5 by 11 pi by six कलेंगे, तो value क्या आजएगे, 11 pi by six, तो यह तो कौन सा solution होई आपका, principal solution, कौन सा string होई आपका, principal solution आई चीज़े समझ में अब principal solution है अब general solution निकाना general solution क्या होता है n pi plus y n pi plus y तो general solution क्या हो जाएगा n pi plus y कितना है छोटे वाला लेना है नामने 5 pi by 6 और n belonging to the integer n belonging to the integer इस question को करवाने का मतलब यही था आपको समझाने का मतलब यही था कि अगर principal value अगर principal solution आपका negative आता है तो वो negative नहीं लिखना है क्योंकि principal solution आपका light इसमें करता है 0 से 2 pi के बीचमें लाई करता है negative तो होता ही नहीं है वो तो उस negative को पहले हमे positive बनाना है तो negative को positive कैसे बनाएंगे हम उसको हम negative quadrant में जिस quadrant में वो negative होता है उसमें लाई करवा देंगे हम वहाँ पर value चेक करेंगे कि उसकी value क्या होती है ठीक है? यह है हमारी चीज़े आई चीज समझ अच्छे से clear हुआ? ठीक है? कोई doubt नहीं है ठीक है? चलिए अब करते हैं हम next question यह होगे आपके question clear? चलिए अब यह तो था कि right side में जब आपको क्या दियो? value दियो in terms of in terms of number in terms of number आपको right side में value दियो तो आपका क्या हो जाएगा? क्या निकल आएगा principle solution और general solution यहाँ पर लिख देती हूँ मैं एक बार यह चीज़े तक कि board हमारा clear हो जाए x is equal to n pi plus minus 1 ratio the power n into y और cos x is equal to cos y होगा तो x is equal to 2n pi plus minus y और tangent x is equal to tangent y होगा तो x is equal to n pi plus y तक कि आप board पर देखते रहें कि मैं गलत value तो use नहीं कर रहे हैं है ना? कहीं मैं हमें ऐसे ही बना रहे हो बेव को बना रहे हो और मैं गलत value use कर रहे हैं कुछ भी solution दे रहे हो इसलिए आप लोगों के लिए यह सारी चीज़ ठीक है? चलो देखे कोशिन क्या है हमारा next हमें दिया हुआ है हमें क्या दिया हुआ है cos of 4x is equal to cos of 2x अब हमें क्या दिया? लेफ्ट में भी trigonometric function दिया राइट में भी trigonometric function दिया अब ही तक तो हम क्या करे थे? left में trigonometric function दिया राइट में हमारे पास क्या थी? कोई ना कोई real number था अब दोनों ही side function आ गया तो दरने की जूर्ट नहीं हमें करेंगे क्या इसको? इधर ले आएंगे इसको इधर ले आएए क्या हो जाएगा? cos a minus cos b क्या होते है formula cos a minus cos b का? 2 sin c plus a plus b by 2 और sin a minus b by 2 और sin bar क्या जाएगा? minus तो minus sin a plus b by 2 4 plus 2x 6x 6x by 2 is 3x और sin a minus b 4x minus 2x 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 और 2x by 2 is x क्या है चलेगा हमारा 0 ना? क्या आपके इसको इधर लेके आगे है तो is equal to क्या हो गया हमारा 0? तो यहां से 2 case बने या तो sin 3x 0 है या sin x minus को तो कोई effect नहीं बढ़ेगा minus उदर जाके मर जुजाएगा 0 के अंदर ठीक है? तो यहां से 2 case बने या तो sin 3x 0 है या फिर sin x 0 है या फिर sin x हमारा क्या है? 0 है अब sin 3x 0 है तो sin 0 कहां होता है? sin 0 कहां होता है? sin x 0 कहा होता है जब आपका x क्या होता है? n pi pi के multiple पे हमेशा sin कहा होता है जीरो होता है न? तो यहां से क्या होगे? इसका मतब 3x is equal to n pi और x is equal to n pi क्योंकि या पे एंगल 3x था तो इसलिए हमने 3x लिख दिया अब यहां से x is equal to क्या आ जाएगा? n pi by 3 और यहां से x is equal to क्या है आपका? n pi for all n belonging to the integer यह चीज़े लिखनी बहुत ज़रूर है आपको for all n belonging to the integer कि यह n कहां से आ रहा है आपका? यह तो बताना पड़ेगा न आपने n यह negative भी हो सकता है n आपका positive भी हो सकता है तो हर एक case पे आपका sin 3x क्या रहेगा? 0 और sin x क्या रहेगा? 0 रहेगा ठीक है? तो यह किसका solution है? cos 4x is equal to cos 2x का solution है कर लेंगे? हो जाएगा solution यह कैसा solution है? आपका general solution है कैसा solution है? general solution ठीक है फ्रेंट्स? ठीक है? अगर इसके principal solution की बात करें तो sin x 0 कहा होता है? 0 पे और πाई पे तो principal solution क्या रहेगा? 0 और πाई 0 और πाई किसका? किसका? sin x का और sin 3x का क्या रहेगा? 0 और πाई बाई सीच लेकिन वो 3x होएगा 0 और πाई यानि कि x 0 और x क्या हो सकता है? πाई भाई 3 हो सकता है x 0 हो सकता x πाई भाई 3 भी हो सकता है अब यहाँ पे एक और चीज़ ले सकते हैं 2 πाई भी ले सकते हैं 3x को 2x 2 πाई भी ले सकते हैं तो वहां से क्या आ जाएगा 2 pi by 3 क्योंकि value तो हमारी 0 and pi के बीच में लाई करिये ना जो हमारा angle है उसकी 0 pi by 3 2 pi by 3 इन पर हमारे function की value क्या हो जाएगी 0 ये कैसे solution है हमारे principle solution है कैसे solution है principle solution तो जो चीजे आपकी book में भी available नहीं है वो भी कर रहे हैं friends ठीक है हम हटके कर रहे हैं कुछ ना कुछ तो चीजे देखना कुछ ना कुछ ना कुछ ना है आपको जरूर मिलेगा lecture के अंदर ठीक है next देखी sin 2x चलिए कर लेते हैं cos 3x plus cos x minus cos 2x is equal to 0 minus cos 2x is equal to 0 अगर इन दो पे formula लगाएं पहले हों तो cos a plus cos b क्या होता है formula 2 cos a plus b by 2 cos a minus b by 2 तो 2 cos a plus b by 2 यहनि की 2x और cos a minus b by 2 यहनि की cos of x और minus cos of 2x is equal to क्या चल रहा है 0 इन दोनों में से क्या common हारा है cos of 2x common हारा है तो यहां से क्या हो जाएगा 2 cos of x minus 1 is equal to 0 ठीक है अब यहां से करें या तो यह 0 है या फिर यह 0 है तो first condition लेके चल लेते हैं हमारा क्या 0 है cos 2x 0 है और second condition में क्या है 2 cos x minus 1 0 अगर इसको करेंगे तो यहां से cos 2x 0 कहा होता है क्या बताया था आपको cos x 0 कहा होता है पाई बाई 2 के ओड मल्टीपल पर पाई बाई 2 के ओड मल्टीपल पर यहां से वैल्यू क्या आगी 2n प्लस 1 इंटू पाई बाई यह 2 अदर चला जाएगा तो 2 अदर जाएगा तो क्या हो जाएगा 2n प्लस 1 इंटू पाई बाई 4. एक value तो यहां से आगी है हमारी. एक value तो यहां से आगी. अदूसरी value यहां से निकालेंगे. और यहां से क्या हूं आगया? 2 cos x is equal to 1 then cos x is equal to 1 by 2. cos x is equal to 1 by 2. 1 by 2 कहां होता है आपका? pi by 3 पे होता है किस पे होता है pi by 3 पे तो cos x is equal to cos pi by 3 compare कीजिए इसको इससे cos x is equal to cos y तो x क्या होता है 2n pi plus minus y तो यहाँ पे यह y है यह x है तो क्या हो जाएगा x is equal to 2n 2n pi plus minus pi by 3 for all n belongs to the integer for all n belongs to the integer हुई चीज़े clear तो ऐसे आपको concept लगाने है तो यानि कि इस exercise में आपके previous exercises के formulae भी use हुए है तो अगर आपने previous exercises नहीं की या previous lecture जो हमने upload की है वो नहीं देखे तो आप यह question भी solve नहीं कर पाएंगे क्यूं कि यहाँ पे आप formula इपलाई नहीं कर पाएंगे आप 11th class के लिए तो है ही है in future आप competitive exam के preparations करते हैं तो उसके लिए भी बहुत जाता है important है ठीक है friends चलिए बढ़ते है next question की और देखी next question क्या है हमारा sine 2x plus cos of x अब यह तो एक तो sine में आगया एक cos में आगया इसका क्या करें भई इसका कोई है method आपके पस formula है ना जो हमने previous lecture में किये है वो formula काम आएंगे ठीक है तो sine 2x क्या होता है formula 2 sine x cos x और plus में क्या चल रहा है cos x यहां से cos x common यहां से cos x common common ले लिजी cos x common आया तो यहां पर क्या बना 2 sine x plus 1 is equal to 0 2 sine x plus 1 is equal to 0 ठीक है friends अब देखें यहां से यहां से दो चीज़े possible है या तो cos x 0 है या फिर 2 sine x plus 1 आपका 0 ठीक है cos x 0 होगा तो यहां से तो x की value directly क्या आ जाएगे 2 n plus 1 into pi by 2 2 n plus 1 into pi by 2 अब बात बचती है इसकी इसका क्या करें हम अब यहां से 2 sine x क्या आ जाएगा minus 1 और sine x क्या आ आ गया minus 1 by 2 अब यह तो minus में आ गया minus को तो compare कर नहीं सकते तो minus को क्या बनाना पड़ेगा plus बनाना पड़ेगा पहले minus में लिखे value क्या हैगी sine x क्या होता है यह minus 1 by 2 क्या होता है minus sine pi by 6 तो इस negative को positive को बनाना ही पड़ेगा और छोटी से छोटी value में देखनी पड़ेगी तो sine negative कोन से quadrant में होता है third quadrant में होता है तो इसको हम क्या write कर सकते है sine pi plus pi by 6 यह क्या हो जाएगा sine 7 pi by 6 और left में क्या चल रहा है आपका sine x और sine x अब यहाँ से compare करेंगे तो यह sine x और यह sine y है sine x is equal to sine y होता है तो x क्या आ जाता है हमारा x क्या आ जाता है हमारा n pi plus minus 1 raise to the power n into y तो यहाँ से x क्या आ जाएगा n pi plus minus 1 raise to the power n into y for all n belongs to the integer for all n belongs to the integer आई चीज़ सबज आपको अच्छे से तो ऐसे आपको करने है ऐसे आपको result derive करने है हम ऐसे question को कर सकते हैं बहुत ही easy way में हम question को कर सकते हैं ठीक है फ्रेंस चलिए करते हैं next question हमारा next question देखें क्या है करदू रफ्यस को ठीक है चलिए देखें फ्रेंस क्या है next question में हमारे सीकेंट स्केयर 2x is equal to 1 minus tangent 2x एक सीकेंट में आ गया एक टेंजेंट में आ गया अब हमें तो दोनों साइट टेंजेंट टेंजेंट का पता है ना और किसी का नहीं पता है टेंजेंट की फोर्म में तो सिर्फ में टेंजेंट का ही पता है है ना तो इसको कैसे फर्दर सोल करेंगे हम देखी सीकेंट स्केयर x फूर्मला क्या होता है 1 प्लस टेंजेंट स्केयर x होता है ना फूर्मला सीकेंट स्केयर x का क्या फूर्मला होता है टेंजेंट ओफ 2x, 1- टेंजेंट ओफ 2x, यह 1 से 1 तो कट हो गया, बच गया क्या है यहां से, टेंजेंट स्केर 2x is equal to minus टेंजेंट ओफ 2x, इसका क्या करें अब, इसको एक साइट में इकठा कर दीजी, अब क्या आजाएगा यहां से, टेंजेंट स्केर 2x plus टेंजेंट 2x is equal to 0 आजाएगा, ठीक है फ्रेंट्स, अब यहां से क्या को मना आ रहा है, टेंजेंट 2x को मना रहा है, यहां पर क्या बचेगा, टेंजेंट 2x plus 1 is equal to 0, यानि कि या तो यह 0 है, या फिर यह 0 है, अगर फर्स्ट वाला 0 है, या फिर दूसरा और, टेंजेंट 2x plus 1 is equal to 0 है, तो टेंजेंट x 0 कहा होता है, टेंजेंट x 0 कहा होता है, जहां पर हमारा sin 0 होता है, क्यों? क्योंकि टेंजेंट x हमारा क्या होता है, sin x by, cos x नीचे वाला तो कुछ भी हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 है न, और उपर वाला क्या होना चीए, अगर यह n pi का multiple है, तो हमारा टेंजेंट x क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, टेंजेंट x क्या हो x तो क्या है, 2x है, तो यानि कि 2x is equal to n pi, तो x is equal to first value तो क्या आगी मारी n pi by 2 for all n belongings to the integer, for all n belongings to the integer, उसको इधर solve कर लेतेंगा, यह थोड़ा सा रफ कर देतेंगा, इस साइड वाला, अब वहां से क्या है, टेंजेंट 2x plus 1 is equal to 0, यहां से क्या आजाएगा, टेंजेंट 2x is equal to minus 1, अब minus 1 कहा होता है टेंजेंट, minus tangent pi by 4 पे, अब वही चीज़ आगी minus, तो रख नहीं सकते है, तो minus को में क्या बनाना पड़ेगा, plus बनाना पड़ेगा, और सबसे छोटी से छोटी value देनी पड़ेगी positive है ना, अब टेंजें कौन से क्वाजन में negative होता है, second में और fourth में, fourth में लेंगे तो बड़ी value आजाएगी, तो छोटी value किसमें आएगी second क्वाजन में, तो second में क्या लेंगे, क्या लेक सकते हैं, इसको tangent pi minus pi by 4 लिख सकते हैं, तो यहां से क्या आजाएगा, tangent 2x is equal to tangent 3 pi by 4 हमारे पास आजाएगा, tangent 2x is equal to tangent 3 pi by 4, तो यहां से यह हमारा एक variable, यह हमारा दूसरा variable, तो क्या कहता है formula, क्या कहता है formula, 2x is equal to n pi plus 3 pi by 4 for all n belongings to the integer, यह तो 2x की आई, हमें तो x की value निकालनी होती है न, तो इधर ले यह 2 को, तो क्या हो जाएगा, n pi by 2 plus 3 pi by 8 for all n belongings to the integer, for all n belongings to the integer, यह थे आपके questions, जिसके अंदर हमने discuss किया था, कि कैसे आप किसी भी trigonometric function की या trigonometric equation की क्या निकालते हैं, principle value निकालते हैं, या general solution भी बोल सकते हैं, principle solution भी बोल सकते हैं, वो चीज़े कैसे निकल के आती हैं, but mind में आपको एक ही चीज़ रखनी है, principle solution जब भी बोले तो 0 से 2 pi के भी चैनल चीज़े, general solution बोले तो n का कुछ भी multiple हमारा हो सकता है, ठीक है friends, चलिए, बढ़ रहे हैं next question की और, देखिए क्या next question, sin x plus sin 3x plus sin 5x is equal to 0, ठीक है, अब किसी को भी कठा कर लीजी, कोई problem नहीं है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, अब यहां से करेंगे, तो क्या आ जाएगा, sin x, इसको पहले लिए यह बाद में कोई फरक नहीं परता, sin a plus sin b, क्या formula होता है, sin a plus sin b का क्या formula होता है हमारे पास, sin x plus 5y by 2, और cos x minus 5y by 2, अब देखिए, हम किसको बना सकते हैं कि हमारे पास आ जाए, अब यहां से एगर करें, तो sin और sin 5x को इकठा कर लेते हैं, क्योंकि इसको करेंगे न, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, दोनों को add करेंगे, 6x और 6x by 2 हमारा क्या बन जाएगा, यहां से 3x बन जाएगा, ठीक है, तो इन दोनों पर formula प्राइग करते हैं, sin a plus sin b, तो क्या होता है, 2 sin a plus b by 2, x plus 5x 6x, 6x by 2 is 3x, और cos a minus b, x minus 5x minus 4x, minus 4x by 2 minus 2x, और plus sin 3x, is equal to क्या चल रहा है हमारा 0, चली रहा है, ठीक है, आप देखे, cos of minus x क्या होता है, आपका हमेशा क्या बनता है, cos of x, discuss किया था हमने, कि cos of minus of angle हमेशा क्या बनता है, positive बनता है, क्या बनता है हमेशा, positive बनता है, तो इसमें करेंगे तो यहां से क्या को मना रहा है दोनों में से पहले इसको लिखी लेते है पोजटी बना लेते है 2 sin 3x cos of 2x plus sin 3x is equal दोनों में से क्या को मना रहा है sin 3x और यहां पर क्या बचा 2 cos of 2x plus 1 is equal to 0 यानि कि या तो यह चीज़ 0 या फिर यह चीज़ 0 तो पहले first condition ले ले लेते हैं कि sin 3x 0 sin 3x sin x 0 कब होता है पाई के multiple पे तो यानि कि 3x क्या हो जाएगा आपका n pi for all n belongings to the integer for all n belongings to the integer और यहां से 3 को इदर लेके आएंगे तो value क्या आ जाएगी x is equal to n pi by 3 for all n belongings to यह चीज़े जो मैं लिखनी हूं आपको लिखना बहुत जादा इंपोर्टन है आपका ही skip कर दो कि n belongings to बहुत जादा इंपोर्टन है इसका बहुत इफेक्ट पड़ता है अगर आप यह नहीं लिखने एग्जामिनर आपका half marks भी cut कर सकते हैं यहां से क्योंकि आपने n को तो define किया ही नहीं n है क्या यहां पे कौन सा number है dl number है whole number है natural number है integer है क्या क्या value ले सकते हैं इसके अंदर हम अब यहां से करेंगे तो यहां से क्या आएगा 2 cos of 2x plus 1 is equal to 0 cos of 2x is equal to minus 1 तो यहां से cos 2x का निकालेंगे तो क्या आजाएगा minus 1 by 2 अब value minus 1 by 2 कहाँ होती है pi by 3 पे होती है नहीं न तो cos 2x minus cos pi by 3 but हमें तो क्या चाहिए है हमें तो negative को क्या बनाना है positive बनाना है हमें तो negative को positive बनाना है तो छोटे indo main cos negative कहाँ होता है second में πi minus πi by 3 cos πi minus πi by 3 यह बाद देख लिजिए मैं बीच वाला पोरिशन फिर रफ कर देती हूं कर दो रफ ठीक है चलिए अब यहां से देखें तो cos πi minus πi by 3 आपका क्या होता है cos of 2 πi by 3 बस अब तो बात ही कुछ नहीं रही है cos 2x is equal to cos y तो यहां से 2x is equal to क्या आजाएगा आपके पास 2n pi plus minus y 2n pi plus minus y और जैसे इसको further हम solve करेंगे तो x की value क्या आजाएगे 2 से divide कर देंगे इसको तो x की value क्या आगी n pi plus minus pi by 3 for all n belongings to the integer for all n belongings to the integer यह आपके पास 2 solution आगे या तो यह वाला solution होगा या फिर यह वाला और की condition आपके बिकोज लोनों की product थी ना या तो first factor आपका 0 हो सकता है या फिर आपका कौन सा factor 0 हो सकता है आपका second factor 0 हो सकता है ठीक है friends तो इस chapter के अंदर जो जो चीजे थी हमने basically जो basic से लेके higher level तक का सब उस discuss कर लिया है ठीक है अब इसके अंदर एक दीन और लगाएंगे पूरा चप्टर हम अच्छे से करेंगे मिस्लिनियस की form में ठीक है तो मिस्लिनियस exercise हो रहती है उसके बाद हमारा chapter complete हो जाएगा next time ऐसे ही चलते जाएंगे flow में हमारे ठीक है, regularly classes लग रही है आपकी तो जल्दी से चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए like जरूर कर दीजिए वीडियो अच्छी लगी है तो comment करके बताइए कि कैसा लगा है आपको आज का session ठीक है बहुत important चीज़े में आपको करवा रही है जो आपके next week आगे भी career में भी काम आएंगी इनके मैं तो कहूंगी नोट्स बना लीजिए इनके क्योंकि ये चीज़े बहुत ज़्यादा काम आने वाली है आपके competitive exam में बहुत help करने वाली है ठीक है 11 में तो exam आपके जो school के exam होते हैं उसमें तो आपको help करेगी करेगी आगे आप किसी भी चीज की तारी कर रहे हैं कोई NDA में जाना चाहरा है कोई किसी और other courses में जाना चाहरा है तो उसमें बहुत ज़्यादा help करेगी ये चीज़े ठीक है तो मेरी एक personal advice है आपको कि इनके नोट्स जरूर बना लीजिए ठीक है नोट्स बनाएंगे तो आप लोग के लिए अच्छा रहेगा उनको आप सेक्योर करके रखी ताकि इन फ्यूचर आपको कभी जूर्ट पड़े तो नोट्स उठाएं और वहां से आपने पढ़ लिया ताकि आपकी तरह बहुत सारे बच्चों की help हो सगे ठीक है फ्रेंड्स तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ-बाइ-टेक केर बी हैल्दी माइफ्रेंड्स थैंक्स वर वचिंग इस वीडियो